Hello hello friends, good morning, welcome back to another video. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, अपनी स्टडी को मज़े में कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, मॉर्निंग का सुबह का चार बजे का समय है और मैं अब बैठ गई हूँ अपनी स्टडी को कंटिन्यू करने के लिए। और फ्रेंड्स, अभी मैं डायरेक्ट आप लोगों से मिल रही हूँ जब मैंने मॉर्निंग का फर्स्ट स्लॉट अपने स्टार्ट किया था उस समय, और जो भी मॉर्निंग के बेसिक काम रहते हैं उन सारी चीज़ों की मैंने वीडियो को स्किप कर दिया था, क्योंकि फ्रेंड्स कभी कभी ऐसा होता है ना कि हम भूल जाते हैं कि वीडियो भी हमें बनानी है। लेकिन जब मैं स्टडी करने बैठी तब मुझे याद आया कि चलो आप लोगों के लिए एक साइड में कैमरा को ऑन करके छोड़ देती हूँ। तो मैंने कैमरा ऑन छोड़ दिया था और मैं अपनी स्टडी को कंटिन्यू करने बैठ गई थी। बट कोई बात नहीं है, इन सारी चीज़ों को छोड़ते हैं, अब आते हैं अपनी स्टडी की तरफ। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बता दूं कि मॉर्निंग में जो मेरा फर्स्ट स्लॉट है वो है रीजनिंग के नाम, और अभी मैं रीजनिंग को कंटिन्यू कर रही हूँ। और फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं बता दूं कि आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूं कि जो भी हम एस्पिरेंट है, टीचिंग एस्पिरेंट मतलब कि सुपर टेट एस्पिरेंट, हम लोग टीचिंग एग्ज़ाम की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप लोगों ने देखा होगा कि पाँच साल से अपने यूपी में कोई भी वैकेंसी नहीं आई है। और जब देखो तब मतलब हमेशा डीमोटिवेशनल ही मतलब कि न्यूज़ निकल कर के आती है, कोई भी ऐसी पॉजिटिव न्यूज़ नहीं निकल कर के आती है। उसी के साथ फ्रेंड्स, अभी हमारे बीच में एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर के आ रही है, जो भी टीचिंग टीचिंग एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन लोगों के लिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप लोग को पता है कि एक साल से बिहार काफ़ी अच्छी वैकेंसी दे रहा है, काफ़ी अच्छे पदों पर। तो जो लोग भी बिहार के लिए इच्छुक हैं वो बिहार के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे आप लोग को पता है कि T R E three point zero का एग्ज़ाम तो जस्ट लगा हुआ है जून में, और वहीं T R E four point zero का जो एग्ज़ाम है वो अगस्त में होगा, उसका कैलेंडर पहले ही जारी हो गया, तो कैलेंडर से आप लोगों को सारी चीज़ें सूचना मिल गई होगी। और फ्रेंड्स, जो लोग हैं जो कि यूपी के हैं और यूपी से बिहार जाना नहीं चाहते हैं, जैसे उनमें से एक मैं भी हूँ, और इस टॉपिक में मैं बाद में बात करूँगी, अभी जो बात कर रहे हैं उस पर बात कर लेते हैं। तो जो लोग बिहार जाना नहीं चाहते हैं, जो लोग चाहते हैं अपने यूपी में ही जॉब करें, तो उन लोगों के लिए भी एक बहुत पॉजिटिव न्यूज़ निकल करके आ रही है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को पता ही है कि जो यूपी है, यूपी से जस्ट दिल्ली लगा हुआ है, दिल्ली बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। और अपने यूपी के काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं, काफ़ी मात्रा में DSSSB की जो वैकेंसी होती है उसके लिए प्रिपरेशन करते हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा कि जो लोग भी मतलब कि जुड़े होंगे न्यूज़ वगैरह से, कि अभी DSSSB की तरफ से एक नियमावली जारी हुई है। तो उस नियमावली के अकॉर्डिंग आप लोगों ने देखा होगा कि मतलब कि कुछ उन्होंने पद भी जारी कर दिए हैं, लेकिन उसमें कुछ चेंजेस होने को मिलेगा क्योंकि उसमें स्टार लगा हुआ है। और तो साथ ही साथ में उन्होंने सिलेबस और जो उम्र है, एज है, वो सारी चीज़ें बता दी हैं। और सी टेट फर्स्ट चाहिए उसमें, और कितने मार्क्स क्वालिफाई चाहिए, पाँच परसेंट का मतलब कि हमें आरक्षण भी मिलेगा, मतलब कि बोलते हैं ना डिस्काउंट छूट वो मिलेगा। वो सारी चीज़ें मतलब कि किस कैटेगरी में क्या क्या चीज़ें वो सारी चीज़ें अभी बता दी गई हैं। तो उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मतलब कि एक तरीके से ये है कि P R T D triple S B P R T की वैकेंसी हमें बहुत जल्दी देखने को मिलेगी। जो समय जा रहा है बस वही जा रहा है। तो फ्रेंड्स बहुत अच्छी मात्रा में आपको मतलब कि पद देखने को मिलेंगे। इक्कीस हज़ार आठ सौ तेईस करके कुछ है, उसमें कुछ हेर फेर हो सकता है, कुछ कम या कुछ ज़्यादा। तो फ्रेंड्स मैं तो आप लोगों से यही बोलूँगी कि देखो पाँच साल से अपने यूपी में वैकेंसी नहीं आई है तो देखो कहीं ना कहीं कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा बढ़ ही गया है, बहुत ज़्यादा। तो इस वजह से आप अपनी स्टडी को कंटिन्यू करिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि सडनली आप लोगों के सामने वैकेंसी आ जाए और आपके पास एक से दो एक से दो महीने ही मात्र मिले और उस समय पर आप अपना सिलेबस भी पूरा नहीं कर पाएंगे। तो आप कहाँ से ये उम्मीद कर सकते हैं कि आप सिलेबस के साथ साथ प्रैक्टिस भी कर लें और मॉक टेस्ट भी लगा लें। तो इस वजह से जो आपके पास समय है उस समय को मत गवाइएगा, उस समय को एक अच्छी जगह लगाइएगा। और फ्रेंड्स इन्हीं सारी चीज़ों के साथ साथ आप लोगों ने देखा होगा कि मॉर्निंग का जो मेरा फर्स्ट स्लॉट था वो कंटिन्यू मतलब कि कंप्लीट हो गया था। देन उसके बाद जो घर के बेसिक काम रहते हैं उसमें मैंने चिट्टू मुट्टू बहुत सारे छोटे छोटे काम किए थे और फ्रिज बहुत दिनों से गंदा हो गया था, सोच रही थी मैं साफ़ कर लूँ, तो आज हाथ लगे मैंने वो भी साफ़ कर लिया। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं कि देखो फीमेल्स को सभी को काम करने होते हैं, तो और जो मैं ज़्यादातर कोशिश उस समय पर करती हूँ घर के काम करने की जिस समय पर मैं मतलब स्टडी से बोर हो चुकी होती हूँ, मुझे लगता है कि हाँ अब मुझे ब्रेक चाहिए, तो मैं ब्रेक जब लूँगी स्टडी से तो उस समय पर मैं क्या करूँगी, फ़ोन चलाऊँगी या टीवी देखूँगी, इन्हीं सारी चीज़ों में अपना टाइम पास करूँगी। तो मैं सोचती हूँ क्यों ना मैं घर के जो चुटर मुटर वाले काम होते हैं उन कामों को कंप्लीट कर लिया जाए, जिससे क्या होगा कि मम्मी की भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी, मम्मी के ऊपर भी ज़्यादा बर्डन नहीं आएगा और हमें भी ब्रेक मिल जाएगा और घर भी क्लीन रहेगा, है ना। तो इस तरीके से हमें थोड़ा जो हम ब्रेक लेते हैं उस समय पर हमें थोड़े थोड़े से घर के भी काम कर लेने चाहिए। उससे एक तो हमारा भी जो माइंड होता है वो डाइवर्ट हो जाता है और साथ ही साथ में हमारी जो मदर्स होती हैं यानी मम्मी होती हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाती हैं। तो ये छोटे छोटे से टिप्स हैं, आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इसी के साथ मैं आप लोगों से एक बात और कहूँगी कि जो लोग हैं मतलब काफ़ी सारे स्टूडेंट होंगे वो क्या करते हैं कि एक महीने दो महीने कंटिन्यू पढ़ लेते हैं, एक एक महीने दो महीने बाद क्या होता है कि उन्हें दिखता है कि यार अब वैकेंसी नहीं आ रही, फिर वो डीमोटिवेट हो जाते हैं और डीमोटिवेट हो करके वो अपनी स्टडी को एकदम ठप करके रख देते हैं। आठ दिन दस दिन आराम से रेस्ट लेते हैं, एक महीने का रेस्ट लेते हैं, उसके बाद फिर से उन्हें याद आता है कि नहीं यार अब मुझे पढ़ना है। तो क्या करते हैं वो जो दो महीने वो पुराना पढ़े थे, तो दो महीने में जो आपने सिलेबस जो पढ़ा, मान लो कि सिलेबस का आप सिक्सटी परसेंट या फिफ्टी परसेंट आपने कंप्लीट कर लिया, ठीक है, बचा फिफ्टी परसेंट। अब जो आपने एक महीने का, दस दिन का, पंद्रह दिन का जो भी आपने ब्रेक लिया, उसमें क्या किया, जो आप फिफ्टी परसेंट अपना सिलेबस कंप्लीट किए थे उसमें से आप देखेंगे कि ट्वेंटी परसेंट आपके माइंड से स्किप हो चुका होगा, इवन यहाँ तक कि आपका थर्टी परसेंट स्किप हो चुका होगा, आपको फिर आप वहीं पहुँच जाओगे जहाँ से आपने स्टार्ट किया था। तो इस वजह से आप ब्रेक ना लें, आप कंटिन्यूसली उस चीज़ को आप अपने पढ़ते रहिएगा। डेली आप कंटिन्यू पढ़ेंगे, चाहे आप दो घंटे तीन घंटे आप डेली के निकालिएगा, लेकिन डेली कंटिन्यूसली करने से क्या होगा कि आप उस चीज़ में बढ़ोतरी कर रहे हैं और आप जो पढ़ रहे हैं वो चीज़ें आपके माइंड से स्किप नहीं होंगी। और साथ ही साथ में जब वो आपके सामने एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आएगा उस समय पर आपको प्रॉपरली आपके पास समय होगा कि आप अच्छे से अच्छे प्रैक्टिस सेट बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मात्रा में लगा सकते हैं। और साथ ही साथ फ्रेंड्स आपके पास मॉक टेस्ट लगाने का भी बहुत अच्छा समय मिल जाएगा। तो इस वजह से आप अपना समय मत गंवाइएगा, क्योंकि देखो पढ़ाई कभी भी वेस्ट नहीं जाती है, पढ़ाई हमेशा ही हमारे काम आती है। और तो फ्रेंड्स आप लोग को पता ही है कि DSSSB PRT का एग्ज़ाम एकदम से लगा हुआ है, तो आप मैं यही कहूँगी कि आप अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आप लोगों को सिलेबस वगैरह चाहिए तो आप लोग कमेंट करके बताना, मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी इसी वीडियो में। और फ्रेंड्स इसी के साथ मैं एक कमेंट पर बात कर लेती हूँ कि एक सिस्टर बोल रही थी कि मतलब दो तीन कमेंट आए थे इस चीज़ पर कि मुझे आपसे बात करनी है तो बात कैसे होगी। तो देखो जो लोग भी अगर मुझसे बात करना चाहते हैं तो मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है, जो कि इस मेरा जो चैनल है, इस जो आप वीडियो देख रहे हैं इस चैनल के अबाउट में आपको मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट मिल जाएगा, वहाँ जा कर के आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको स्टडी से रिलेटेड कुछ बात पूछनी है तो ही आप कमेंट करें, अदरवाइज़ आप कमेंट ना करें तो ही ज़्यादा ठीक है, क्योंकि देखो आपको भी स्टडी करनी होगी, मुझे भी स्टडी करनी होगी, मैं नहीं देख पाऊँगी या फिर टाइम हो जाएगा तो फिर आप लोग को बुरा लगेगा। तो इस वजह से और आपको अगर वाकई में जेन्युइन अगर कुछ चीज़ पूछनी है तो ये आप कमेंट करें इंस्टाग्राम अकाउंट पे, ठीक है। और साथ ही साथ में फ्रेंड्स एक कमेंट और आया था, जब भी मैं मतलब कि supertet की तैयारी करती हूँ, supertet के बारे में कुछ भी मैं वीडियो बनाती हूँ तो लोग बोलते हैं कि आप बिहार में क्यों नहीं अप्लाई कर रही हो, कि supertet में आप लगी हुई हो, यूपी में भर्ती नहीं आ रही है, पाँच साल हो गए आप देख रहे हो, उसके बाद भी आप supertet की ही प्रिपरेशन कर रहे हो। तो देखो फ्रेंड्स मैं आप लोगों से एक बात इसका बोलूँगी कि देखो काफ़ी लोगों की फैमिली होगी जो कि अलाउ नहीं करेगी बिहार के लिए, बट मेरे केस में ऐसा नहीं है। मेरे केस में देखो मेरी फैमिली तो अलाउ कर रही है, बट मेरा खुद का मन नहीं होता बिहार के लिए। बट तो अंदर से एक है ना, मतलब एक बनी हुई है, मतलब बोलते हैं छवि एक बनी हुई है कि हाँ बिहार नहीं जाना है। और फिर ये बात भी है कि हमने जो मतलब एक लाख या दो लाख जो भी हमने डीएलएड में अपने कोर्स में खर्च किया था, वो हमने अपने स्टेट को छोड़ने के लिए थोड़ी ना किया था, हमें अपने स्टेट में ही रहना है। तो बस ये चीज़ है। और फिर बोलते हैं ना अंदर से मेरा मन गवाही नहीं करता, और जब अंदर से ही कोई चीज़ मन गवाही नहीं करेगा तो आप उसके लिए क्या ही अपना अफोर्ड लगा सकते हैं। तो इस वजह से मैं बिहार में अप्लाई नहीं करती हूँ। मैं हाँ जो भी यूपी में भर्ती आएगी उसके लिए अप्लाई करूँगी, और साथ ही साथ मैं उससे पहले DSSSB आएगा तो DSSSB की मैं प्रिपरेशन करूँगी, और साथ ही साथ मैं कर रही हूँ।
और फ्रेंड्स अभी यह है इवनिंग का समय था और इवनिंग में अब गर्मियों का दिन है और दिन बहुत बड़े होने लगे हैं, तो कुछ चटोर मोटर खाने का मन होता है। तो मैंने ये चने थे, काले चने, उनकी मैंने चाट बनाई और उसको एंजॉय किया। फिर से बैठ गई अपनी स्टडी को कंटिन्यू करने के लिए। और अभी इवनिंग का समय है, लगभग पाँच बजे का समय है और अभी मैं कर रही हूँ यहाँ पे मैथ की प्रैक्टिस, और जो कि दो से तीन घंटे मेरे आराम से मैथ की प्रैक्टिस में समय जाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोगों में से काफ़ी लोग जो मेरे से पहले से जुड़े होंगे उन सभी लोगों को पता होगा कि मैं मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसे मैं डेली बेस पे करती हूँ, क्योंकि मैथ मेरा इतना ज़्यादा अच्छा स्ट्रॉन्ग नहीं है। और मेरे साथ मतलब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि मैं जब तक मैं करती हूँ डेली बेस पे तब तक तो मैथ मुझे बहुत अच्छे से आने लगता है, क्वेश्चन बहुत अच्छे से मैं सॉल्व करने लग जाती हूँ। बट क्या होता है कि जैसे ही मैं मैथ को थोड़ा सा मैं ब्रेक करती हूँ कि चलो ठीक है थोड़े समय बाद कर लूँगी, या थोड़ा सा मतलब कि हो जाता है ना कि उससे हम छुटकारा ले लेते हैं, तो फिर मैथ मेरे से छुटकारा ले लेता है, फिर मैथ के क्वेश्चन मेरे पास सॉल्व नहीं होते, उसकी जो भी ट्रिक वगैरह होती है मेरे माइंड से बहुत जल्दी स्किप हो जाती है। ऐसी प्रॉब्लम है मेरे साथ। और फिर जो लोग भी मैथ की मतलब कि पूछते हैं मेरे से कि मैथ हमारा वीक है, हम कैसे स्ट्रॉन्ग करें, कैसे स्ट्रॉन्ग करें, तो इसके लिए मैंने काफ़ी सारी वीडियो बना चुकी हूँ, आप लोग जा कर के देख सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं कुछ छोटे-छोटे पॉइंट है मैं वो आप लोग को बता दे रही हूँ। सबसे पहले आप स्क्वायर, क्यूब और साथ ही साथ में टेबल्स है ना, ये सारी चीज़ें आप याद कर लीजिए, लर्न कर लीजिए, रट लीजिए इसको। इससे आपको क्या होगा कि कैलकुलेशन में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। और साथ ही साथ में आप चाहे एक घंटा दें चाहे दो घंटा दें, लेकिन मैथ को आपको डेली बेस पे करना ही करना है। तो आप दे जब आप बीस से बाईस दिन जब आप करेंगे डेली बेस पे मैथ, तो आप देखेंगे कि आपका धीरे धीरे मैथ इंप्रूव होगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.